जय हिंद दोस्तों, सैमसंग को कौन नहीं जानता है। एंड्रॉयड में अगर देखा जाए तो एंड्रॉयड में सैमसंग बहुत ही बेस्ट ब्रांड है और जो सैमसंग है वो अपना जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट है वो महंगे फ़ोन से लाता है। लेकिन जब बात करेंगे बीस हज़ार के रेंज में सैमसंग का फ़ोन, तो वहाँ पे सैमसंग का फ़ोन उतना बेटर निकल के नहीं आता है। और वहीं पे मोटोरोला, रियलमी, रेडमी बहुत सारे ऐसे स्मार्टफोन ब्रांड हैं जो बीस हज़ार के रेंज में एकदम किलर फ़ोन लेकर आते हैं। तो आज हम देखेंगे कि जो सैमसंग है वो बीस हज़ार के रेंज में उतना बेटर क्यों नहीं कर पाता है और कोई भी नॉर्मल कस्टमर जब दुकान पे जाता है तो बीस हज़ार के रेंज में सैमसंग का फ़ोन उतना जल्दी क्यों नहीं लेता है। तो आज उसी के बारे में बात करेंगे। तो नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए सैमसंग अपडेट्स के मैटर में, चाहे वन you आई का एक्सपीरियंस के मैटर में बहुत ही बेटर काम कर रहा है। सैमसंग जो प्रॉमिस करता है अपडेट्स का वो देता भी है और जो आप वीडियो देख रहे हैं ना, ये भी सैमसंग के फ़ोन से ही रिकॉर्ड हो रहा है। तो हम लोग वही देखने वाले हैं कि जो सैमसंग का फ़ोन है बीस हज़ार के रेंज में क्यों बेटर निकल के नहीं आता है। और मैं लास्ट ओपिनियन भी बताऊंगा कि सैमसंग को क्या करना चाहिए। अब मेरा ओपिनियन है, मैं सैमसंग को नहीं कह रहा हूँ कि भाई तुम ये करो। सैमसंग जो है अपना बहुत सा सीरीज लेकर आता है, जिसमें एम सीरीज, एफ सीरीज, उसके बाद फ्लैगशिप में अगर चले जाएंगे तो उसमें भी एस सीरीज, ठीक है, ए सीरीज भी आता है। तो बहुत सारे सैमसंग के सीरीज हैं और ऐसा नहीं कि सैमसंग के जितने भी सीरीज हैं बीस हज़ार से ऊपर आते हैं, शुरू से स्टार्टिंग प्राइस से भी आते हैं। तो देखिए सैमसंग क्या करता है कि जितने भी बीस हज़ार के फ़ोन हैं सैमसंग के, उसमें अक्सर करके जो कमी है, जैसे डिस्प्ले जो होता है वो अक्सर के टी एफ टी देता है, फिर कहीं कहीं पी एल एस चिपका देगा और भी बहुत मतलब लो ग्रेड का डिस्प्ले यूज करता है। सैमसंग डिस्प्ले खुद मैन्युफैक्चर करता है, लेकिन अपने स्मार्टफोन में बीस हज़ार के रेंज में उतना बेटर डिस्प्ले नहीं लगाता है। हाँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बीस हज़ार के रेंज में सैमसंग जो है मतलब एमुलेट डिस्प्ले नहीं देता है, देता है, लेकिन बस एमुलेट डिस्प्ले देने के बाद ही सब कुछ नहीं हो जाता है। अगर कोई भी नॉर्मल कस्टमर बीस हज़ार लगाएगा तो सिर्फ डिस्प्ले बस नहीं देखेगा ना, प्रोसेसर भी देखेगा, कैमरा भी देखेगा, बिल्ड क्वालिटी भी देखेगा और भी बहुत सारी चीज़ें देखता है। तो देखिए जो बीस हज़ार के रेंज में सैमसंग का फ़ोन होता है उसमें जो सैमसंग क्या करता है, टी एफ टी या पी एल एस डिस्प्ले लगा देता है। मतलब डिस्प्ले में तो कंप्रोमाइज़ करता ही है और डिस्प्ले खुद मैन्युफैक्चर करता है, उसके बाद भी ये कंप्रोमाइज़ करता है। दूसरे नंबर पे बात करेंगे बिल्ड क्वालिटी। तो पंद्रह से बीस हज़ार के रेंज में अगर सैमसंग का फ़ोन कोई भी देखेंगे आप तो उतना बढ़िया बिल्ड क्वालिटी नहीं रखता, अक्सर करके प्लास्टिक बैग ही देगा। ग्लास बैग तो सैमसंग उतना जल्दी देता नहीं है, लेकिन प्लास्टिक बैग मिलता है। और वहीं पे अदर कंपनी में अगर बीस हज़ार के रेंज में जाएंगे, बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार सोलह हज़ार तक, तो वहाँ पे ग्लास बैग मिल जाता है, भर भर के उस स्मार्टफोन में फीचर्स मिल जाते हैं। जैसे अभी मोटोरोला है जो बहुत ही बेटर काम कर रहा है बजट रेंज में।
और आगे अगर देखा जाए बीस हज़ार के रेंज में तो फिर सैमसंग वहाँ पे चार्जर भी नहीं देता है। और एक नॉर्मल कस्टमर जो बीस हज़ार रुपया लगाएगा फिर उसको तो चार्जर चाहिए ना, लेकिन सैमसंग क्या करता है, चार्जर भी बॉक्स में नहीं देता है, सिर्फ एक केबल देता है type C to type C का। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सैमसंग जो है एमोलेड डिस्प्ले नहीं देता बीस हज़ार के रेंज में, देता है। अब फिर उसके बाद अगर मान लीजिए आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल गया, लेकिन वहाँ पे जो डिस्प्ले है, जो पंच होल कैमरा होता है फ्रंट में, वो क्या करेगा बीस हज़ार के रेंज में अगर कोई भी स्मार्टफोन आप उठा के देख लेंगे सैमसंग का तो 99% चांस है कि उसमें भी शेप वाला मतलब डिस्प्ले मिलेगा। जो कैमरा होता है फ्रंट में ना, भी शेप में मिल जाएगा, मतलब पंच होल नहीं मिलता है। और वहीं पे बात करें बीस हज़ार के रेंज में सैमसंग के फ़ोन में प्रोसेसर का, तो वहाँ पे प्रोसेसर तो बुरी तरीके से सैमसंग बेकार ही लगाता है, क्योंकि उसमें देखेंगे आप तो पुराना कोई तीन चार साल वाला प्रोसेसर उठा के बीस हज़ार के रेंज में ठूस देगा। फिर उसके बाद अगर कोई नया लगा रहा है, मीडिया टेक का लगाएगा वो भी पुराना। और अक्सर करके देखा गया है कि पंद्रह से बीस हज़ार के रेंज में सैमसंग क्या करता है कि अपना जो एक जीनोस का प्रोसेसर है वही चिपका देता है, भाई घर का खेती है लगा देते हैं। मतलब इसीलिए जो सैमसंग है ना बीस हज़ार के रेंज में उतना स्मार्टफोन बेच नहीं पाता है। और वहीं अदर ब्रांड है जो कम प्राइस में बहुत ही बढ़िया फीचर, स्पेक्स और बॉक्स में चार्जर, फिर बिल्ड क्वालिटी सब कुछ देखते हैं। इसीलिए जो सैमसंग है ना बजट में अगर देखा जाए तो उतना बेटर निकल के नहीं आ पाता है। और फ्लैगशिप की बात करें तो फिर सैमसंग को कोई टक्कर नहीं दे पाएगा भाई, चाहे एस ट्वेंटी थ्री की बात कर लें, चाहे एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा की बात कर लें, चाहे उसका फोल्ड फ़ोन या फ्लिप फ़ोन, सब कुछ में जो सैमसंग है बहुत आगे निकल जाता है। तो बस मैं यही बता रहा था कि जो सैमसंग है बीस हज़ार के रेंज में यही कारण की वजह से आगे नहीं निकल पाया है। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बीस हज़ार के रेंज में सैमसंग का फ़ोन नहीं बिकता है, बिकता है मैं कह रहा हूँ, लेकिन उतना नहीं बिकता है जितना अदर ब्रांड का। तो यही कुछ कमी था जो सैमसंग को सुधार करना चाहिए। और आप लोग ये अगर फ़ोन लेने जा रहे हैं तो ये सब सारा कुछ ध्यान में रखिएगा। अगर बीस हज़ार दे रहे हैं तो आपको value for money mobile मिलना चाहिए, चार्जर भी सब कुछ मिलना ही चाहिए। तो I hope आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।